हेलो एवरीवन वेलकम अगें टू लंडरे देतीमन आज हम बात करने वाले हैं आरपी एसी फर्स्ट ग्रेड हिस्टरी के पेपर के बारे में ठीक है तो इतिहास के प्रशन पत्र को आज हम देखेंगे जो की आपके लास्ट दो हजार बीस में जो कोशन पेपर आया था तो चलिए फटाफट से देखते हैं कि इन में से कितने कुशन के आंसर आप दे पाते हो क्योंकि अब आपका एक्जाम जो है वो नजदीक आने वाला है निम्न लकित में से कौन सा भक्ती शंत क्रिशन का उपासक नहीं था आप्शन देखें बल्लवाचार्य, मीराबाई, और रामानंद तो बताईए इस में से जो सही आंसर होगा वो क्या रहेगा ऐसे ही प्रशन आपके एक्जाम में आते हैं जैसे कि मैंने आप सभी को सेकिंड ग्रेट के जो भी कोर्स लिया है बच्चों ने तो उनको तो इसका आंसर पता ही है हाला कि थर्ड ग्रेट के बच् पता सकते हैं तो यहां पर अगर आप हटाना भी चाहें और बहुत भाट भी भक्त थी तो यहां पर राम अनंद राम भक्त थी ठीक है राम को जो है वो मानते थे तो राम क्यों पा सकते तो इसका आंसर क्या रहेगा राम अनन्द निम्लकित मेंसे कौन एक अलवार संत है नैनार और अलवार संत मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको समझा दिये हैं कहीं पर भी गलती नहीं करोगे तो इन मेंसे कौन एक अलवार संत है तो यहाँ पर बहुत ही इस पस्ट दिखाई दे रहा है आंसर जो है वो अन्दाल ही होगा नेक्स्ट देखें थर्ड कोश्यन निम्लकित में को समेलित कीजिए सेख निजाम उद्दिन ओलिया बहा उद्दिन जकारिया मिया मीर, एहमद सरहिंदी और यहाँ पर है कादरी संप्रदाय, सोहार वर्दी संप्रदाय, चिस्ती संप्रदाय और नक्सबंदी संप्रदाय सभी संप्रदाय हम कर चुके हैं सेकंड ग्रेट के सभी बच्चे कर चुके हैं जीके के first paper जो आप सब ने किया है तो आप लोग फटा-फट से जो है इसका answer थे कोई भी बचा ऐसा नहीं होगा जिसका answer नहीं दे सकते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है कि first grade का question paper है ये ठीक है क्योंकि आपके exam में हो सकता है ये ही question पूछ लिया जाएं बिल्कुल ऐसे ही प्रस्ण जो है वो आप आएंगे ठीक है तो देखिए question third का answer जो है वो क्या रहेगा तो यहाँ पर जो answer रहेगा यहाँ पर answer रहेगा four number पर यानि कि जो आपके सेख निजाम उद्दीन ओलिया है तो यह चिस्ती संप्रदाय से है ठीक है और second number second जो है वो बीका है बहाउद्दीन जकारिया सुहारवर्दी संप्रदाय के है वही पर मिया मीर जो है वह है उपर क्या लिखा हुआ था कादरी संप्रदाय के है और अब कौन बच गए एहमद सर हिंदी तो यह नक्सबंदी संप्रदाय के है ठीक है तो यह सही आंसर है next देखिए निम्लकित यूरोपिन व्यापारिक कंपनियों के भारत में आगमन का सही कालकरम चुनिए पूछा क्या है यहाँ पर यह नहीं पूछा है यह कब इसनकी स्थापना हुई यह पूछा है कि भारत में यह कब आई तो सबसे पहले कौन आया पूर्तगाली डच अंग्रेज फ्रांसिसी अंग्रेज पूर्तगाली फ्रांसिसी डच पूर्तगाली अंग्रेज डच फ्रा पहले आते हैं भारत में ठीक है तो यहां पर भी पुर्टगाली है यहां पर भी पुर्टगाली और यहां पर भी तो यह वाला तो गलती हो गया ठीक है समझ रहे हैं आप इसको तो सबसे पहले जो है वो 1498 में कौन आता है पुर्टगाली आते हैं और इसी वक्त जो है स्थापना भी होती है इनकी और उसके बाद आते हैं 1620 में इस्टी इंडिया कंपनी की स्थापना होती है लेकिन भारत में वो बाद में आती है तो इनके बाद जो आते हैं 1620 में डच आते हैं कौन आते हैं डच आते हैं पहले कौन आये पुर्टगाली आये ठीक है तो यह सिक्वेंस आपको याद रखना है और उसके बाद जो हैं वो अंग्रेज आते हैं अंग्रेज जो है वो व्यापारिक कंपनी जो है यहां कोठी स्थापित करते हैं सूरत में 1612 EC में तो भारत में आगमन हुआ 1612 EC में तो यहां पर बच्चे क्या कर देते हैं option 1 और option जो यह 4 है इसमें confused होकर गलत कर देते हैं क्यों क्योंकि यहां पर अंग्रेज जो है वो 1600 EC में इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापित की उसके बाद अंग्रेजों ने 1612 EC में सूरत में अपनी खोठी बनाई और उसके बाद आते हैं कौन 1664 EC में फ्रांस इसी ठीक है तो यह सिक्वेंस आपको ध्यान में यदि है तो आप सही कर सकते हो यहां पर confused हो सकते थे भारत में निमने में से कौन सी डच बस्ती नहीं थी माहे चिन सुरा बाला सोर नेगा पटम सोचने की जरुती नहीं है यहां पर बाला सोर नेगा पटम चिन सुरा यह सभी डच बस्ती थी और भारत में यह नहीं थी माहे तो आंसर क्या होगा इसका माहे जो है वो इसका सही आंसर होगा, ये तीनों तो थी, शिक्स देखें, ऐसे ही फटा-फट से जो है वो आंसर आपको आपके पेपर में भी लगाना है, क्योंकि ये तो factual question है, ठीक है, फ्रांसिसियों दोरा मदरास अंग्रेजों को वापस लोटाया गया, एक्स ला सैपेल संदी 1748 दोरा, पॉंडिचेरी की संदी 8724, सालवाई की संदी 1784 दोरा, मैंगलूर की संदी 1784 दौरा 6 का सही आंसर क्या रहेगा जिनको नहीं आते हैं वो भी यहाँ पर जो है वो देख लें अच्छे से समझ ले तो यहाँ पर जो है मदराज जो है वो अंग्रेजियों को वापिस किया गया था कब किया गया था फ्रांसिसियों के द्वारा तो डेट भी अगर आपको याद है 1648 इसवी में ठीक है इसका सही आंसर 1 होगा तब भी आप सही कर सकते दे और संदी का नाम अगर याद है तो भी आप सही कर सकते हो तो यहाँ तो दो तरीके से जो है वो आप्शन दे दिये है एक्जामिनर ने 7 है ब्रिटिस इस्ट इंडिया कमपनी के बारे में निम लिखेत में से कौन सा कथन असत्य है देखिए राष्ट्री आंदोलन ठीक है तो यह जो है वो बिल्कुल रट के जाना अच्छे से आप रट क्या आपने अच्छे से तयारी कर ली है अब आप जो एक्जाम दोगे जो भी पढ़ा है आपने किवल उसी को पढ़ना है कुछ भी अब अलग से उठाने की जुरूत नहीं है कई लोग आपको बोलेंगे कि इनको और कर लो ऐसे मत करिए ये लास्ट ये कुशन पेपर तो आपको करना compulsory है ठीक है जो भी आपके कुशन पेपर 2011 से लेकर अब तक आए है इनको तो आप करके ही जाना एक दिन बैटके आराम से जो है इन कुशन को फटाफट फटाफट देख जाना और बिल्कुल नया जो है वो नहीं पढ़ना है जो भी आपने लिखा हुआ जो भी आपके नोट्स हैं जो भी रिवीजन आपकी चल रही है इसको continue रखिए बस और कुछ नहीं करना है आपको British East India Company के बारे में निम्लखित मैंसे कौन सा कथन असत्ते है 1600 यहाँ पर क्या पूचा गलत पूचा है 1609 इस वी में Captain Hawkins सूरत में Factory खोलने की अनुमती लेने की इरादे से जहांगीर के दर्वार में आया था क्या ये सही है तो ये लाइन तो बिलकुँ सही है जहांगीर ने 1609 भी आ जाता है देखिए 1608 भी आ जाता है ठीक है ये सही है जहांगीर ने पहले तो अनुमती देदी परंदु बाद में पुर्तगालियों के दवाब में आकर मना कर दिया है न ये सही है जब अंग्रेजों ने स्वाली में एक पुर्तगाली बेड़े को हरा दिया था अब कई बच्चे जो है वो बिल्कुल question answer रटने लग जाते हैं सुरुआत में और बोलते हैं मैं one liner question answer series जो है वो लेके आएं first grade का exam है second grade का exam है ठीक है और अब जो आप third grade का जो आपका exam होगा इनमें आपको जो है वो complete याद करना पड़ेगा read exam जो था वहाँ पर आपका one liner से काम चल गया अब अगर जिस बच्चे ने ये पूरा नहीं पढ़ा होगा तो इसका answer वो कैसे दे पाएगा पुर्तगाली बेडा तॉमस रो के नेतरतों में हराया गया था तो ये जो है ये line जो है वो गलत हो जाएगी ठीक है तो यही answer होगा क यूद्ध से संबंधित है ठीक है अब ये line जो है वो second grade के हर वच्चा जो है जानता है वसीन की संदी कौन से आंगल मराथा यूद्ध से संबंधित है पर्थम, दुट्ः, टृत्तिय या पर्थम आंगल मैसूर यूद्ध पूचा तो यहाँ पर आंगल मराथा युद्ध है तो ये तो वैसे ही क्रॉस हो गया तो ऐसे eliminate भी करने की कोशिश करें तो यहाँ पर जो answer होगा कि वसीन की संदी जो है वो 1802 इस्वी में होती है ठीक है सन याद है तो ये जो है तुट्तिय आंगल मराठा युद्ध से संबन्दित है ठीक है तो examiner भी आपको कुछ ना कुछ जो है वो clue देता ही है अगर आप दिहान से देखेंगे 1799 में टीपू की मरत्यू के बाद मैसूर की गद्धी पर वैले जिली ने किसे बठाया था बसालत खान, परताप सीन, कृष्ण राज, नंदराज बताईए फटापर से इसका सही आंसर किसको बठाया था 1799 में हो जाती है टीपू की मरत्यू इसके बाद मैसूर की गद्धी पर जो है वो लौड वैले जिली जो है वो किसको बठाते हैं तो इसका सही आंसर है कृष्ण राज को बठाया जाता है ठीक है बंगाल में दुएद साशन किसने समाप्त किया था सर जौन शोर ने वारेन हैंसिंग्स ने लौड हैंसिंग्स ने या कान वालेस ने सोचो इसका आंसर तो फटा फट से जो है वो आपने आंसर सोच लिया होगा क्योंकि इतना जादा तो टाइम नहीं लगना चाहिए अगर यहां पर कुशन यह पूछा जाता कि बंगाल में दुएद साशन जो है इसके जनक कौन है किसने प्रारम किया था तब आंसर जो है वो आ जाता रॉबर्ट क्लाइव तो यह जो है समाप्त किया है आंसर रहेगा वारेन हैंस्टिंग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग ठीक है? और इसके बाद ही जो है वो छत्रपती की, जब इनसे मुकाबला जीत जाते हैं मुगलों से, तो उसके बाद छत्रपती की जो है वो पादी धारण कर लेते हैं. तो सिवाजी की मुगलों के साथ प्रथम उटबेड 1657 में हुई उस समय दक्षिनी मुगल सामराज्य का गवर्नर कौन था? साइस्ता खां, औरंग जेव, मिर्जा राजा जैसिंग और मुराद बक्ष बताईए फटाफट से आंसर. ठीक है तो दक्षिनी मुगल सामराज्य का गवर्नर कौन था? तो अभी जो है मैंने आपको हाल ही मैं जो है मिर्जा राजा जैसिंग के बारे में बहुता सारा पढ़ाया, ठीक है? तो हो सकता है बच्चे इसको कर दें, ये तो नहीं होगा. दक्षिनी मुगल सामराज्य का गवर्नर कौन था? मुगल सामराज्य का ग आप लोग कभी भी नहीं भूलेंगे. तो मूल समविधान में 392 अनुचेद, 6 अनसूची, 395 अनुचेद, 8 अनसूची, 394 अनुचेद, 8 अनसूची या 396 और 6 अनसूची. मूल समविधान, यानि समविधान स्टार्टिंग की बात है, ठीक है? वर्तमान का नहीं पूछ र और 8 अनुची ठीक है? जा नेक्स्ट देखे है, 13 अनुचेद, भारतिय समविधान के 19 अनुचेद में मूलते कितनी ऑचतनतरताई सम्मेलित थी? तो जो इसका सही अंसर रहेगा, वह रहेगा, 6 ठीक है? बिलकुल 6 ही थी, या 7 तो नहीं थी, ना 6 थी. next देखो 14 solidus क्या था solidus क्या था फटाफट से सोचिए क्या answer रहेगा इसका solidus जो है वो एक प्रकार का क्या था सिक्का था ठीक है इसका क्या answer होगा तो इसका answer तो मैंने ही आपको बता दिया है कि एक सिक्का था रोमन सामराज्य द्वारा जारी सोने का सिक्का था ठीक है याद रखिएगा solidus नेमलखित मैंसे कौन सा सुमेलित नहीं है तो यहाँ पर कौन सा सुमेलित नहीं है यह आपको बताना है कॉप्टिक जो है मिस्त्र प्यूनिक जो है भासा उत्री अफ्रीका की कैल्टिक स्पेन अरा माइक पक्षमी यूरोप की तो यहाँ पर जो है वो गलत पूछा है गलत ठीक है यानि तीन तो आपको आनी चाहिए तब भी आप इसको कर पाओगे ठीक है तो इसका अंसर होगा कि अरे माइक जो है वो पक्षमी यूरोप की यह नहीं है बाकी तीनों सही है तो इन तीनों को याद कर लो हो सकता है अब यह पूछले examiner क्योंकि examiner जब question paper बनाता है authentic book के साथ जो है वो previous question paper भी लेकर बैठता है और कभी आपने अगर गौर किया होगा तो अगर 10 सालों के question paper में से कुछ न कुछ आपके exam में आगामी exam में आपको देखने को मिलेगा ही इसलिए बोलते हैं कि जो 10 सालों के question paper है उनको तो आप निकालें ठीक है देखें यदि किसी बच्चे ने नहीं देखे हैं तो अभी भी time है एक दिन जो है वो आप निकालें और अपना जो है ये काम करें ठीक है next देखिए निमने लिखित में से चीनी सब्विता के विशे में कौन सा कथन सही है तो कितना confuse करता है यहाँ पर examiner क्योंकि आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए तभी आप सही का भी answer दे सकते हो और तीन में से पूछा जाता है इस में से कौन सा नहीं है तभी आपको पूरा ही आना चाहिए तो option देखिए सबसे पहले सिया वंस चीन का प्राचीनतम एतिहासिक वंस है ये तो सही है line सांग वंस सिया वंस के बाद सत्ता में आया था ये भी सही है आपने पढ़ा है शिहांग टी का अर्थ है प्रथम सम्राठ तो ये भी line सही लग रही है सामन्ती विवस्ता को समाप्त करने वाले व्यक्ती ने स्वैम को शियांग टी गोसित किया तो यहां तो सबी line ने बिल्कुल सही है अब चलिए option देखते हैं फटाफट से option देखिए या सारी सही है तो fourth सही होगा ABCD ठीक है निमलकेट मैसे चीनी स्रस्टी विश्यक आख्यानों की अनसार स्रस्टी करता कौन था चीनी स्रस्टी विश्यक जो थे अख्यानों के अनसार स्रस्टी करता कौन था बताईए फटाफट से इसका सही आंसर तो यहाँ पर जो है वो बिल्कुल यहाँ दिखाई दे रहा है पान कू ठीक है स्रस्टी करता कौन था पान कू नेक्स्ट देखो 18 तो यह तो आपने 2nd grade में नहीं पढ़े है जीके के first paper में नहीं पढ़ा है आपने सकारा के सीडीदार पिरामिड का निर्मान किस साशक की कबर के रूप में किया गया था सकारा के कोई भी question उसको दो बार पढ़ना है आपको सकारा के सीड़ी दार पिरामिट का निर्मान किस सासव की कबर के रूप में किया गया था तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है जो सेर ठीक है अगला देखो रानी किलियो पैटरा निमलखित में से किस से संबन्दित थी राणी किलियोपेट्रा इनमे से किसे संबन देती रोम से मिस्त्र से ग्रीस या युनान से या मैसोपोटामिया से तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा कि राणी किलियोपेट्रा जो थी या मिस्त्र से संबन देती आगे देखो बहुती सिंपल सा कोशन पूछा गया किस भोगोलिक शेत्र को रोमन सामराज्य का हिर्दे कहा जाता है किसे कहा जाता है राइन डैन्यूप की घाटी को नहीं सहरा रेगिस्तान को तो बिलकुल नहीं काला सागर को भी नहीं यहाँ पर आंसर आएगा भूमध्य सागर को ठीक है? चलो अगला बताते हैं देखिए यह कोशन आप सभी बता पाओगे कि हिजरी संबत का आरम जो है वो किया था किसने किया था? पैगंबर मुहमद साब ने किया अबरु वक्र ने किया, अली ने किया उमर प्रथम ने किया, तो किसने किया? फटाफट से बताओ 21 का सही आंसर देखिए कई कुशन जो है वो हम यहाँ पर कर चुके हैं और आप लोगों को याद भी है तो फटाफट आंसर देने की कोशिश करें तो हिजरी संबत जो है वो 622 सीस्वी में किया गया था, किसके द्वारा पेगंबर मौमद साब के द्वारा, ठीक है सबको इसका आंसर आता भी है तो थोड़ा सा फटाफट चलेंगे हम यहाँ पर यहाँ पर एक तरफ तो क्या है मुसलिम पद है और दूसरा अर्थ है देखिए मुसलिम पद सिरा है हदीद है, सुनने है और तमसीर है, ठीक है तो यहाँ पर जो है आपको मैच करना है तो सोचिए, पहले तो आप सोचिए कि क्या होगा, सिरा का क्या अर्थ होता है यह जो भी पद है, यह एक मुसलिम पद है ठीक है, फटा-फट से जो है इसको सोचें आप क्या रहेगा, सही आंसर तो यहाँ पर देखिए जो सिरा है, सबसे पहले हम सिरा को मिलाते हैं, तो सिरा का जो अर्थ होता है यह है पैगंबर की जीवनी ठीक है इसको याद कर लो, सिरा जो है वह पारम परिक, सामाजिक प्रथाएं, और तवन सिर जो है वो कुरान की व्याक्या है, तो यह हो गया आपका कौनसा हो गया आपका आंसर हो गया आपका फोर्थ, ठीक है तो थोड़ा सा ध्यान से जो है आपको इनको याद कर लो तुरकान ए चहिल गानी को समाप्त किसने किया तुरकान ए चहिल गानी को समाप्त किसने किया तो यह जो है आपके मद्यकालिन जो इतिहास है उससे सम्मंदित है, गुलाम बंसे सम्मंदित प्रशन है, बलवन, अलाउदिन खिलजी, रुकनोद्दीन फिरोश्या और नासुरुदीन महमुद तुर्कान ए चिहल गानी को किसे समस्प्त किया तो यहाँ पर सही आंसर जो रहने वाला है 23 का वो है बलवन ठीक है उलत बांसी सम्बंदित है उल्लेट बांसी सम्मंदित है किसे सम्मंदित है सूर दास से, बिहारी दास से, चैतन्य से या कबीर दास से किसे सम्मदित है? उलट बांसी तो सिंपल है कबीर दास से सम्मदित है प्राचीन व्यापारिक मार्ग दक्षिना पत विस्तृत था इसको आप कर चुके हो, वन लाइनर में भी कर चुके हो आप, Read मैं भी आप पढ़ चुके हो, Second Grade में भी आप पढ़ चुके हो प्राचीन व्यापारिक मार्ग दक्षिना पत विस्तृत था प्राचीन व्यापारिक मार्ग जो दक्षिना पत था वो विदिशा से प्रतिस्थान तक विस्त था तो आज मैंने आपको इतिहास के जो है वो 25 प्रस्ट लास्ट एक्जाम में जो आए हैं वो मैंने आपको बताए हैं इनको जो है important जो है वो मानना है और इन में से जो भी आपको नहीं आ पाए हैं फटा फट से जो है इनको अपने नोट्स में देखकर और उनको याद कर लें ठीक है नेक्ट वीडियो में इसके आगे मैं आपको बताने वाली हूँ मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू